हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। अभी तक सोर्सेज ऑफ Energy के ऊपर हमारे दो लेक्चर्स आ चुके हैं, आज हमारा थर्ड लेक्चर है, ठीक है। और अभी तक हम sources of sources of Energy में कन्वेंशनल सोर्स ऑफ Energy कर चुके हैं, ठीक है। Sorry, conventional source of Energy में फॉसिल फ्यूल्स वाला जो पोर्शन था हम कर चुके हैं, ठीक है। आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। सो, आज हम रिमेनिंग के जो दो आ, हमारे रह गए हैं कन्वेंशनल सोर्सेज में, that is hydro electricity and thermal electricity, उसके बारे में पढ़ेंगे। सो विद these two हमारा जो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ Energy है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। Now comes the hydro electricity. Electricity means जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, ठीक है। और हाइड्रो क्यों? क्योंकि ये वाटर की हेल्प से जब हम इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं hydro electricity. So whenever we use water for generating electricity हम उसको क्या बोलेंगे? हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। और ये हमारा क्या है? कन्वेंशनल सोर्स ऑफ Energy है, ठीक ठीक है। तो हम देखते हैं कि हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी में क्या लिखा है हमने। हाइड्रो पावर प्लांट्स, ठीक है। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? हाइड्रो पावर प्लांट्स, ठीक है। सो हाइड्रो पावर प्लांट्स क्या करते हैं? कन्वर्ट करते हैं potential energy of falling water, ठीक है। या तो जो वाटर जिसको हमने स्टोर करके रखा होता है एट सम रिजर्वायर, ठीक है, और उस जहाँ पे हमने उसको स्टोर किया होता है वो क्या होता है? किसी हाइट पे होता है, ठीक है। तो हाइट पे रखने से क्या आ जाता है उसमें? पोटेंशियल Energy आ जाता है, ठीक है। या तो हम कह सकते हैं potential energy of falling water, जो भी वाटर हम यूज़ करेंगे, या तो हम कह लें उसकी पोटेंशियल Energy को हम कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, इनटू इलेक्ट्रिसिटी, या फिर kinetic energy of flowing water, ठीक है। या तो जो फ्लोइंग वाटर है उसकी काइनेटिक Energy को यूज़ करते हैं टू एंड उसको कन्वर्ट किस में करते हैं? इलेक्ट्रिसिटी में, ठीक है। सो इससे क्या जनरेट होती है हमारी वाटर से, हमारी क्या जनरेट होती है? इलेक्ट्रिसिटी से। या तो हम उसकी पोटेंशियल Energy यूज़ करते हैं फॉलिंग वाटर, या फिर kinetic energy of flowing water. ये हम देखते हैं कि कैसे होता है ये। ये देखो, जैसे ये है, ये हमारा क्या है, एक रिजर्वायर है। रिजर्वायर होता है जहाँ पे हमने पानी को क्या किया होता है, इकट्ठा किया होता है, और यहाँ पे हमने क्या किया है, एक डैम को कंस्ट्रक्ट किया हुआ है, ठीक है। अब होता क्या है, या तो हम इस, ये जो पानी यहाँ पे इकट्ठा हुआ है रिजर्वायर में, या तो आप कह लो कि इसकी पोटेंशियल Energy, क्योंकि यहाँ पे वाटर कहाँ पे स्टोर है, किसी हाइट पे स्टोर है। सो इस फॉलिंग वाटर की या तो पोटेंशियल Energy कह लो, या फिर ये जो वाटर यहाँ से फ्लो हो रहा है, सेम वाटर है, या जो ये वाटर यहाँ से फ्लो हो रहा है, क्योंकि ये वाटर फ्लो हो रहा है तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, काइनेटिक Energy. बेसिकली ये पोटेंशियल Energy चेंज हो रही है काइनेटिक Energy में। यहाँ पे पहले ये पोटेंशियल Energy थी इसके अंदर, फिर जब वाटर फ्लो होने लगा तो ये पोटेंशियल Energy चेंज हो गई काइनेटिक Energy में, ठीक है। और जब ये वाटर क्या करेगा, जब ये फ्लोइंग वाटर टरबाइंस पे पड़ेगा, ये टरबाइन है हमारी, जब इस टरबाइन पे ये पड़ेगा तो क्या करेगा, ये टरबाइन को रोटेट करवाएगा। ये टरबाइन को क्या करवाएगा, रोटेट। जैसे ही वाटर पड़ा इस पे तो इसने क्या किया, टरबाइन को रोटेट करवाना शुरू कर दिया। अब टरबाइन के साथ अटैच्ड होता है हमारा शाफ्ट, ये जो एस है ये शाफ्ट बता रहा है, और शाफ्ट फर्दर जो है वो किससे कनेक्टेड होता है, जनरेटर से, ठीक है। सो टरबाइन के साथ कनेक्टेड है शाफ्ट और शाफ्ट कनेक्टेड है जनरेटर से। सो जब ये टरबाइन रोटेट होगा ये शाफ्ट भी रोटेट होगा और ये शाफ्ट जो है जनरेटर को ऑन करेगा और यहाँ से क्या होएगी, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होएगी। सो इस तरह से हम वाटर को यूज़ करते हैं फॉर जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी। बट इसका क्या है, हम हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी को, अ, हर जगह यूज़ नहीं कर, हाइड्रो मतलब वाटर को हर जगह यूज़ नहीं कर सकते for generating electricity. Reason being इसके, अ, कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। फॉर एग्जांपल जब हम डैम कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें जब भी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करनी है तो हमें पहले क्या करना होता है, पानी को इकट्ठा करके रखना होता है, ठीक है। अब इस रिजर्वायर में पानी कहाँ से आता है, ये रेन वाटर से आ सकता है, ठीक है, ये वहाँ से पानी इकट्ठा हुआ होता है, ठीक है। सो डैम, सो मेन डिसएडवांटेज क्या होता है कि हम इसको पहली बात ये हर जगह यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। डैम को जो है हम हर जगह कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते हैं। सो इसलिए हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी से, अ, हाइड्रो पावर प्लांट को, अ, यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। सेकेंड डिसएडवांटेज ये आ गया कि जब हम डैम्स कंस्ट्रक्ट करते हैं सो हमारा बहुत ज़्यादा जो एग्रीकल्चरल लैंड है, एग्रीकल्चरल लैंड है या फिर कह लो आप ह्यूमन हैबिटेशन जो है हमारा, वो क्या हो जाता है, सैक्रिफाइस्ड हो जाता है, क्योंकि वो डैम्स के जहाँ पे डैम्स बन रहे होते हैं वहाँ पे क्या हो जाता है, सबमर्ज हो जाता है। सो बहुत सारा एग्रीकल्चरल लैंड का, ह्यूमन हैबिटेशन का भी लॉस हो जाता है, क्योंकि अगर वहाँ पे डैम बन रहे हैं तो एक तरह से इन चीज़ का लॉस ही है, ठीक है। और हम ये कह सकते हैं बहुत सारा इकोसिस्टम जो है, ठीक है, large ecosystem are also destroyed when submerge under water, ठीक है। सो ये कुछ डिसएडवांटेज है डैम्स के कंस्ट्रक्ट होने के, ठीक है, और हम हर जगह डैम्स को कंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते हैं, सो इसलिए ये कुछ हमारे ड्रॉबैक्स हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी में। नेक्स्ट कम्स थर्मल इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। अब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करनी है हमें, जब हम वाटर की हेल्प से करते हैं तो वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, जब हम हीट की हेल्प से करेंगे, ठीक है, कुछ हीट एनर्जी की वजह से जब हम, अ, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेंगे, इलेक्ट्रिक एनर्जी जनरेट करेंगे, तो उसको हम बोलेंगे थर्मल इलेक्ट्रिसिटी। अब इसमें होता क्या है, हीट कहाँ से आती है, देखो हमने क्या करना होता है, फ्यूल लेते हैं हम एक कंटेनर में, वाटर सॉरी वाटर ले लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस वाटर को हीट करेंगे, ठीक है, वाटर को हीट करेंगे। और हीट कैसे करेंगे, बाय बर्निंग कोल, कोल को बर्न करके, ऑयल को जैसे पेट्रोलियम वगैरह हो गया, पेट्रोलियम को बर्न करके, नेचुरल गैस वगैरह को बर्न करके, ठीक है। सो ये सारे हमारे क्या होते हैं, फॉसिल फ्यूल्स। सो बेसिकली आप सिंपल टर्म्स में ये कह लो कि फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करके हम क्या प्रोड्यूस करते हैं, हीट। और ये हीट हम कहाँ यूज़ करते हैं, वाटर को बॉईल करने में। और जब हम वाटर को बॉईल करते हैं तो क्या होती है, हमारी स्टीम जनरेट होती है। और इस स्टीम को हम यूज़ करते हैं फॉर रोटेटिंग टरबाइन, ठीक है। ये स्टीम को जब हम यूज़ करेंगे टरबाइन को रोटेट करने के लिए तो उस, उसके साथ क्या होएगा, शाफ्ट मूव करेगा, शाफ्ट फर्दर किसको ऑन करेगा, जनरेटर को, और जिससे क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। सो ये बेसिक कंसेप्ट था थर्मल इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है। इसको मैंने आपको डायग्राम से समझा दिया कि किस तरह से हो गया। कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं इसमें। इसमें है large amount of fossil fuels are burnt every day in power stations, ठीक है, फॉसिल फ्यूल्स को हम बर्न करते हैं to heat up water to produce steam which further runs the turbine to generate electricity, ठीक है। ये सारी वो बातें हैं जो मैंने अभी आपको समझाई। नेक्स्ट क्या बोलता है, the term thermal power plant is used. Thermal power plant को हम क्यों यूज, हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि fuel is burnt to produce heat energy which is converted into electric energy. हमने वर्ड थर्मल यहाँ पे क्यों यूज़ किया, क्योंकि यहाँ पे फ्यूल को बर्न किया जाता है टू प्रोड्यूस हीट एनर्जी, जिसको कन्वर्ट करते हैं हम इलेक्ट्रिक एनर्जी में। That's why we have use the word thermal here, ठीक है। और किसको बर्न किया जाता है to produce it, fossil fuels को। सो इसलिए हम बेसिकली इसको यूज़ तो नहीं करना चाहिए, ठीक है, हमें इसे यूज़ तो नहीं करना चाहिए, बट स्टिल अगर हम पूछें कि कौन सा फैक्टर जो है जो ज़्यादा यूज़ होता है फॉर प्रोड्यूसिंग एनर्जी, तो हम थर्मल ही करते हैं। हालांकि हमें इसको यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि ये फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करके ही यहाँ से हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, ठीक है। ये इसकी वर्किंग है, वर्किंग देख लेते हैं। ये हमारा क्या है, ये हमारा जो है बॉयलर है, ये फर्नेस है जहाँ पे हम किसको बर्न कर रहे हैं, फॉसिल फ्यूल्स को बर्न कर रहे हैं to give heat to this water. Water से स्टीम जनरेट होगा, ठीक है। स्टीम एक प्रेशर में आएगा और इस टरबाइन को रोटेट करेगा। जब स्टीम जो है प्रेशर से आएगा तो इस टरबाइन को रोटेट करेगा। टरबाइन फर्दर जो है शाफ्ट को रोटेट करेगा, शाफ्ट जो है कनेक्टेड है जनरेटर से, जनरेटर को ऑन करेगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा इससे, ठीक है। सो ये हमारा कंसेप्ट था थर्मल इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है। हालांकि हमें इसे यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि ये फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करके हमारी जनरेट होता है इलेक्ट्रिसिटी, और फॉसिल फ्यूल को बर्न करने से बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं, जैसे कि ये पोल्यूशन वगैरह क्रिएट करते हैं, इन्वायरमेंट के लिए ठीक नहीं होते हैं, और फॉसिल फ्यूल्स लिमिटेड नंबर में ही हमारे पास अवेलेबल हैं, ठीक है। सो इसीलिए this is not a good source of energy, ठीक है। इसी के साथ आपका जो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी वो ख़त्म होता है। कन्वेंशनल में हमने फॉसिल फ्यूल्स पढ़ा, फॉसिल फ्यूल्स को हमने डिटेल में पढ़ा, कोल, उसमें हमने कोल पढ़ा, टाइप्स ऑफ कोल्स पढ़ा, ठीक है। हमने पेट्रोलियम के बारे में पढ़ा, हमने नेचुरल गैस के बारे में पढ़ा, then हमने पढ़ा हाइड्रो पावर प्लांट कह लो, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कह लो, थर्मल इलेक्ट्रिसिटी कह लो, ठीक है। तो इसके बारे में पढ़ा और इसी के साथ हमारा कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो ख़त्म होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे improvement in technology for using conventional source of energy, ठीक है। इसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है? इसमें हमें एक तो पढ़ना है हमें बायोमास एनर्जी के बारे में, दूसरा पढ़ना है विंड एनर्जी के बारे में, ठीक है। बायोमास एनर्जी, बायोमास एनर्जी को समझने से पहले हम समझेंगे कि बायोमास क्या होता है, ठीक है। बायोमास हो गया हमारा कोई भी एग्रीकल्चरल वेस्ट कह लो या फिर एनिमल वेस्ट कह लो, ठीक है, जिसको हम एज अ फ्यूल यूज़ कर सकें उसको हम क्या बोलते हैं, बायोमास, ठीक है। अब बायोमास में मैंने क्या बोला, एग्रीकल्चरल वेस्ट, ठीक है, या फिर एनिमल वेस्ट जिसको हम यूज़ करें as a fuel. Agricultural waste क्या हो गया, जिसको हम एज अ फ्यूल यूज़ कर सकते हैं, इसमें आ गया हमारा वुड आ गया जिसको हम एज अ फ्यूल यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ड्राई लीव्स हो गए, ड्राई स्टेम हो गया, ठीक है, ये हमारे एग्रीकल्चरल वेस्ट है, ठीक है। एनिमल वेस्ट में क्या आ गया, फॉर एग्जांपल काउ डंग आ गया, ठीक है, ये हमारा क्या है, एनिमल वेस्ट है, और इसको हम क्या कर सकते हैं, एज अ फ्यूल यूज़ करते हैं, क्योंकि हमने देखा ना कि कैसे हम काउ डंग को बर्न करके हीट एनर्जी जनरेट करते हैं, पुराने ज़माने में लोग ऐसे ही करते थे, ठीक है। सो ये हो गए हमारे बायोमास। अब इसको यूज़ करके, ठीक है, किस तरह से हम क्या करते हैं, बेटर फ्यूल बना सकते हैं, वो हम पढ़ेंगे बायोमास एनर्जी में, ठीक है।
सो बायोमास एनर्जी में हम देखेंगे कि किस तरह से हम काउडंग वगैरह को यूज़ करके, ठीक है, हम जो है बायोगैस प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। सो देखते हैं इसमें हमने क्या लिखा है। बायोमास क्या होता है? These are the dead parts of plants and trees and the waste material of animals. Biomass क्या है? Dead parts of plants and trees कह लो या फिर कह लो वेस्ट मटेरियल ऑफ एनिमल्स। ये हमारा क्या है? बायोमास। फॉर एग्जांपल काउडंग हो गया, फायरवुड हो गया, ड्राई लीव्स एंड स्टेम हो गया, ये सारे क्या है? बायोमास के एग्जाम्पल हैं, क्योंकि ये जो हैं डेड पार्ट हैं प्लांट्स, प्लांट और एनिमल्स के, ठीक है, डेड पार्ट्स हैं सॉरी प्लांट के, और वेस्ट मटेरियल है एनिमल का, ठीक है। Biomass has low calorific value and produce lot of smoke when they are burned. Means अब हमें ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी कि हम बायोमास को डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते थे और हमें किसी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। तो क्या था कि बेसिकली जो बायोमास था, ये जो हमारा वुड है, हमारा काउ डंग है, जब हम इनको बर्न करते थे तो इनकी कैलोरीफिक वैल्यू कम थी। कैलोरीफिक वैल्यू मीन्स कि जो अमाउंट ऑफ हीट ये जनरेट करते हैं, ठीक है, वो क्या होता था, कम होता था। हमने पढ़ा ना कैलोरीफिक वैल्यू, अगर आपने नहीं देखा तो आप मेरा इसका जो सोर्सेज ऑफ एनर्जी का लेक्चर वन है वो देख सकते हो। ये होता है कि एक ग्राम फ्यूल को बर्न करने से कितना हीट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। सो जो इनकी कैलोरीफिक वैल्यू है वो कम होती है, ठीक है। ऊपर से ये जो स्मोक है ये ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। आपको पता तो है काउ डंग को बर्न करने से या वुड को बर्न करने से या ड्राई लीव्स एंड स्टेम की बात करो, इनको बर्न करने से कितना ज़्यादा स्मोक जो है वो प्रोड्यूस होता था, ठीक है। And their efficiency as a good fuel has been increased tremendously with the application of technology. अब इसकी जो एफिशिएंसी है बायोमास की, इसको हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं with the help of technology. For example अगर हम बात करें तो cow dung become efficient and cheap fuel in a biogas plant. तो काउ डंग को अगर हम, अ, बायोगैस प्लांट में यूज़ करें तो क्या होगा इससे, ये एक बेटर फ्यूल होगा। जो बायोगैस है हमारा एक बेटर फ्यूल बनेगा। किसकी वजह से ये बेसिकली हम यूज़ करें, इसमें काउ डंग ही यूज़ कर रहे हैं, but in a efficient way use कर रहे हैं। आप कह लो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम इस काउ डंग से एक क्या बना रहे हैं, एफिशिएंट फ्यूल बना रहे हैं, that is biogas, ठीक है। बायोगैस के बारे में देख लेते हैं। बायोगैस को हम क्या बोलते हैं, इसको हम गोबर गैस भी बोलते हैं, ठीक है। It, it is made by anaerobic decomposition of slurry by microbes, ठीक है। हम यहाँ पे जो है स्लरी लेंगे, ठीक है, स्लरी, अ, हम पढ़ेंगे आगे कि स्लरी वगैरह क्या है, ठीक है। उसमें क्या होगा, स्लरी की जब डिकम्पोजिशन होगी बाय माइक्रोब्स, और यहाँ पे क्या लिखी है, anaerobic decomposition. Anaerobic decomposition means in the absence of air, ठीक है। सो जब उस स्लरी की एनारोबिक डिकम्पोजिशन होएगी माइक्रोब्स, तो हमारा क्या बनेगा, बायोगैस, ठीक है। ये हमारा एक एक्सीलेंट फ्यूल है, जहाँ पे on the one side cow dung is not a good fuel, ठीक है। वहीं पे अगर हम बात करें काउडंग को यूज़ करके जो हम बायोगैस बना रहे हैं, तो वही बायोगैस हमारा क्या है, एक एक्सीलेंट फ्यूल है, क्योंकि इसकी कैलोरीफिक वैल्यू ज़्यादा होती है, ये स्मोक कम प्रोड्यूस करता है, ठीक है। बायोगैस की कॉम्पोजिशन की बात करें तो it will contain 75% of methane, ठीक है, C H four means methane. और इसमें और किस किस के कंपोनेंट्स होते हैं बायोगैस में, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रेजेंट होगा, हाइड्रोजन भी प्रेजेंट होगा और हाइड्रोजन सल्फाइड भी प्रेजेंट होगा, ठीक है। बट मेनली इसमें क्या प्रेजेंट होता है, बायोगैस, ठीक है। अब हम देखते हैं बायो, सॉरी, मेनली इसमें प्रेजेंट होता है बायोगैस में मीथेन, ठीक है। बायोगैस के बारे में अब हम देखते हैं, यहाँ पे हम ये स्ट्रक्चर देखते हैं, ठीक है, जहाँ से हमारा क्या होता है, बायोगैस प्रोड्यूस होगा। ये डाइजेस्टल है, ठीक है। इसमें यहाँ पे रखा हुआ है हमने स्लरी, स्लरी में यहाँ पे हमारा होगा काउडंग और वाटर का मिक्सचर, ठीक है। काउडंग और वाटर का मिक्सचर जब हम बनाते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्लरी, ठीक है। ये क्या होगा, यहाँ से पास होगा, ठीक है, यहाँ पे होगा हमारा डिकम्पोजिशन, इस जगह पे हमारा जो जब यहाँ पे स्लरी आएगा यहाँ पे होगा हमारा anaerobic decomposition, means in the absence of air, ठीक है। सो आफ्टर सम डेज, 20 और 25 डेज क्या होता है यहाँ पे, इस यहाँ पे होता है हमारा गैस टैंक, ठीक है। और एनारोबिक डिकम्पोजिशन ऑफ स्लरी की वजह से क्या होता है, यहाँ पे गैस इकट्ठा शुरू होना स्टार्ट हो जाती है। और ये कौन सी गैस होती है, यही हमारी बायो गैस होती है, ठीक है। फिर इस बायोगैस से हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने आउटलेट बनाया हुआ है, फिर इस आउटलेट से जो हमारी बायोगैस है हम उसको यूज़ करते हैं as a source of energy, ठीक है। अब जो स्लरी हमने यहाँ पे यूज़ की, ठीक है, जिसकी डिकम्पोजिशन हुई, ठीक है, वो तो कुछ पार्ट जो डिकम्पोजिशन हुआ वो तो गैस बन गया, ठीक है, लेकिन क्या होता है स्लरी का कुछ पार्ट जो है वहाँ पे ऐसे ही रह जाता है, ठीक है, और उसको हम कैसे यूज़ करते हैं, हम उसको यूज़ करते हैं एज ए मैन्योर, ठीक है। जितनी भी स्लरी थी यहाँ पे, जब वो यहाँ पे आई, सारी की सारी स्लरी यूज़ नहीं होती है, ठीक है। एनारोबिक डिकम्पोजिशन की वजह से जितनी स्लरी यूज़ होती है उसकी गैस बन जाती है, बाकी जो रिमेनिंग है उसको हम बोलते हैं मैन्योर, ठीक है। और इस मैन्योर का आगे भी फर्दर यूज़ है, इसको हम यूज़ कर सकते हैं सॉइल वगैरह में, ठीक है, मैन्योर को हम यूज़ करते हैं, ठीक है। जो स्लरी, ये जो स्लरी लेफ्ट बिहाइंड हो जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, मैन्योर, ठीक है। और इससे क्या होता है, सॉइल की प्रोडक्टिविटी, जब हम इसको सॉइल पे छिड़कते हैं तो सॉइल की जो प्रोडक्टिविटी है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है। अगर हम बायोगैस के यूजेस की बात करें तो ये कहाँ कहाँ यूज़ होता है, ये स्ट्रीट लाइटनिंग में यूज़ होता है, it is also used in cooking in rural area and it is also used as a fuel to run engines, ठीक है। स्लरी लेफ्ट बिहाइंड, ठीक है, कौन सी, किसकी बात कर रही हूँ मैं, इस चीज़ की, ये स्लरी जो लेफ्ट बिहाइंड थी, ठीक है। Slurry left behind is used as excellent manure, ठीक है। ये किस तरह का सोर्स है हमारा, एक ये है हमारा एक एक्सीलेंट मैन्योर है, ठीक है। ये इसमें क्या प्रेजेंट होता है, सो इस मैन्योर में हमारा नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस जो है प्रेजेंट होता है, जो इस मैन्योर को अच्छा बनाता है कि हम उसको यूज़ कर सकें सॉइल में, ठीक है। तो स्लरी तो हमारी यूज़ हो ही रही है, यहाँ पे हमारा जो लेफ्ट ओवर स्लरी है वो भी यूज़ हो रही है एज ए मैन्योर, ठीक है। Now the second comes the wind energy, ठीक है। अब विंड एनर्जी को किस तरह से हम यूज़ करते हैं फॉर जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी वो हम देखेंगे। देखो एक बात याद रखो, बेसिकली हमें क्या करना होता है, टरबाइन को रोटेट करवाना होता है। जब तो टरबाइन रोटेट होता है तो हमारा शाफ्ट भी रोटेट होएगा, जिसकी वजह से जनरेटर ऑन होगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। सो, जब हम टरबाइन को रोटेट करवाते हैं with the help of water तो वो बन जाता है हमारा हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, राइट। जब हम टरबाइन को रोटेट करवाते हैं with the help of using a heat energy, heat energy को यूज़ करके हम टरबाइन को रोटेट करवा रहे हैं तो वो बन जाएगा हमारा थर्मल इलेक्ट्रिसिटी। और जब हम विंड एनर्जी को, ठीक है, विंड विंड को यूज़ करके टरबाइन को रोटेट करवाते हैं टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी, तो वो बन जाएगा हमारा विंड एनर्जी। सो हम देखते हैं कि किस तरह से विंड एनर्जी जो है हम उसको यूज़ करते हैं फॉर जनरेटिंग इलेक्ट्रिसिटी। पहले हम देखते हैं कि विंड होता क्या है, ठीक है। Unequal heating of land mass and water bodies by solar radiation generates air movement and causes wind to blow. हमने ये क्लाइमेट चैप्टर में देखा होगा कि किस तरह से दिन के टाइम में जब सोलर रेडिएशन पड़ती है लैंड पे या फिर सी में तो उनका क्या बिहेवियर होता है, ठीक है। अब जब दिन में सन रेज पड़ती हैं तो किस तरह से हमारी मूवमेंट होती है, रात के टाइम में क्या मूवमेंट होता है विंड का हमारा due to the solar energy, ये आप लोगों ने क्लाइमेट चैप्टर में पढ़ा होगा। और आपने देखा होगा कि किस तरह से अनइक्वल हीटिंग की वजह से, unequal heating of land mass और वाटर बॉडी की वजह से, ठीक है, बाय सोलर रेडिएशन किस तरह से एयर मूवमेंट होती है, ठीक है। ये सारा आपने क्लाइमेट चैप्टर में पढ़ा होगा किस तरह से एयर मूवमेंट होती है और विंड जो है ब्लो करती है, ठीक है, अनइक्वल हीटिंग की वजह से, ठीक है। In wind energy the kinetic energy of wind is use to generate electricity. अब विंड एनर्जी में क्या होता है, जो काइनेटिक एनर्जी है विंड की उसको हम यूज़ करते हैं और उस काइनेटिक एनर्जी को यूज़ करके हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। So in order to generate electricity, the rotatory motion of the windmill is used to turn the turbine of the electric generator. So यहाँ पे हम किसका यूज़ करते हैं for converting, uh, wind energy into, uh, electricity, we use windmill, ठीक है। सो ये कुछ इस तरह से होता है, ये विंड आ रही है, ठीक है। सो अगर ये विंड ब्लो हो रही है तो इसमें क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। सो जब ये स्पीड से विंड आएगी तो इस टरबाइन को रोटेट करवाएगी। टरबाइन फर्दर शाफ्ट के साथ कनेक्टेड है तो शाफ्ट रोटेट होगा, शाफ्ट की वजह से ये जनरेटर ऑन होगा और ये क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगा। बट जो एक विंड मिल है वो काफ़ी लो अमाउंट में जो इलेक्ट्रिसिटी है वो प्रोड्यूस करता है। सो, हमें क्या करना होता है, एक बहुत बड़े से एरिया में यूजुअली जहाँ पे बहुत ज़्यादा विंड ब्लो होती है तो हम क्या करते हैं, एक से ज़्यादा विंड मिल लगाते हैं so that it will generate sufficient amount of energy, ठीक है। So when large number of wind mills are erected over a large area, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, विंड एनर्जी फार्म, ठीक है। विंड एनर्जी फार्म जहाँ पे बहुत सारे विंड मिल क्या होते हैं, इरेक्टेड होते हैं, लगे होते हैं। और ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि जो एक विंड मिल से एनर्जी, अ, जनरेट होती है वो बहुत ही कम होती है, इसलिए हमें क्या करना होता है, एक से ज़्यादा बहुत सारे विंड मिल्स की ज़रूरत होती है।
ठीक है। Wind energy is renewable and environment friendly source of energy. अब जो विंड एनर्जी है ये हमारा क्या है, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी,
और ये हमारा क्या है, environmental environmental friendly source of energy है, क्योंकि ये हमारा किसी भी टाइप का पोल्यूशन क्रिएट नहीं कर रहा है। जैसे हमने थर्मल इलेक्ट्रिसिटी में देखा था वो पोल्यूशन क्रिएट करता था, क्योंकि वहाँ पे हम फॉसिल फ्यूल्स को बर्न करते थे और फॉसिल फ्यूल को बर्न करने से क्या होता था, पोल्यूशन क्रिएट होता था। तो इस तरह का कोई भी केस नहीं है विंड एनर्जी में। एंड, uh, जैसे हाइड्रो, uh, इलेक्ट्रिसिटी में हमें डैम्स की कंस्ट्रक्शन करनी होती थी और हमने देखा कि डैम की कंस्ट्रक्शन से किस तरह से हमारा हैबिटेट वगैरह लॉस होता है। सो हैबिटेट लॉस भी इसमें नहीं होता, ठीक है। सो ये, uh, रिन्यूएबल है और environment friendly source of energy है, ठीक है। अब जो है हमें हमने देखा कि हमें विंड की ज़रूरत होती है, ठीक है, फास्ट, uh, ब्लोइंग विंड की ज़रूरत होती है in order to rotate the turbine. अब मिनिमम स्पीड क्या होनी चाहिए उस विंड की कि वो जो टरबाइंस, अ, हैं, ठीक है, वो रोटेट कर सकें। So the minimum wind speed required is 15 kilometre per hour. ये मिनिमम स्पीड है जो होनी चाहिए, ठीक है। अब ये एक फैक्ट है, ठीक है। Denmark is the is called the country of winds. Denmark को हम क्या बोलते हैं, कंट्री ऑफ विंड्स, क्योंकि यहाँ पे जितना भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है मोस्टली जो है किसकी वजह से जनरेट होता है, मेन सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी आप कह लो वो डेनमार्क में क्या है, विंड्स भी है। That's why we call Denmark as the country of winds. अगर हम largest wind energy producing country की बात करें तो वो है चाइना, ठीक है। अगर हम एनसीईआरटी की बात करें तो वो हमारा, अ, ओल्ड एडिशन है, तो वहाँ पे जर्मनी दिया हुआ है, बट लेटेस्ट डेटा के अकॉर्डिंग जो largest wind energy producing country है वो हमारी चाइना है, largest wind energy producing country. और ऑन द अदर हैंड अगर मैं इंडिया की बात करूँ, ठीक है, अगर लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग कंट्री चाइना है तो इंडिया का रैंक जो है वो फोर्थ है, ठीक है। According to NCERT it's fifth, but data change हो चुका है, ठीक है। सो जो मैं आपको डेटा दे रही हूँ वो रीसेंट डेटा है, ठीक है। सो इंडिया का rank in producing wind energy is fourth. और, और इंडिया में अगर मैं बात करूँ largest wind energy producing state की तो वो है तमिलनाडु, ठीक है। अगर लार्जेस्ट कंट्री की बात करूँ, अ, ओवरऑल वर्ल्ड में, ठीक है, तो वो चाइना है और उसमें इंडिया का रैंक फोर्थ है। और अगर इंडिया में ही बात करूँ कि, अ, largest wind energy producing state कौन सी है तो वो है हमारी तमिलनाडु, ठीक है। सो आज के लेक्चर में हमने conventional source of energy complete कर लिया है।
जो इम्प्रूवमेंट्स थे, improvements in technology for using conventional source of energy, जिसमें हमें बायोमास एनर्जी और विंड एनर्जी के बारे में पढ़ना था, वो भी कंप्लीट हो चुका है। Now we are left with only non conventional source of energy. और non conventional source of energy भी मैं आपको दो या तीन लेक्चर्स में आपको वो non conventional source of energy भी कंप्लीट करवा दूँगी, ठीक है। सो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। तब तक आप जितना भी हमने किया आप उसको रिवाइज़ कर सकते हैं।